Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग BPSC assistant का जो पेपर 28 अप्रैल 2023 को लिया जाएगा। फ्रेंड्स, BPSC assistant का जो एग्जाम पैटर्न है, ठीक उसी प्रकार के एग्जाम पैटर्न पर बीपीएससी के द्वारा जो एग्जाम लिया गया है, अभी हाल ही में पिछले साल हुआ था पेपर, उसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आप 28 अप्रैल 2023 को BPSC assistant का एग्जाम देने जा रहे हैं तो वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा। यही क्वेश्चन जो है इसी प्रकार के पैटर्न पर आधारित प्रश्न जो है आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसको ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी BPSC assistant से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और जब वीडियो समाप्त होगा, हमारा सेशन जब समाप्त होगा तो इसे शेयर भी जरूर कर दीजिए। फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, देखिए सारे के सारे प्रश्न जो हैं BPSC assistant का जो एग्जाम पैटर्न है ठीक उसी पैटर्न पर आधारित यह सारे के सारे प्रश्न हैं। पहला प्रश्न पढ़ेंगे कि बीज के द्वारा भविष्य में पौधा बनाने वाला भाग होता है। अगर आपको आंसर पहले से पता है तो आप आंसर कमेंट में देकर के बताते चलेंगे। लास्ट समय है, बहुत ही कम समय बचा हुआ है, तीन चार दिन का समय है, फटाफट आप लोग रिवीजन कर लीजिए। देखिए राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बीज पत्र। बीज के द्वारा भविष्य में पौधा बनाने वाला जो भाग होता है वह बीज पत्र कहलाता है। अगला प्रश्न है हमारा, दूसरा प्रश्न है कि निम्न में से कौन से ऊर्जा खाद्य पदार्थ हैं। इसमें से ऊर्जा खाद्य पदार्थ जो हैं यह कौन से हैं, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट एवं वसा। अगला प्रश्न है हमारा कि फफूंदियों के, फफूंदियों में पोषण की विधि होती है। जो फंगी है, फंगस है, उनमें पोषण की जो विधि होती है ये कौन सी है, तो ये मृत्युपजीवी पोषण, ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोशिका के किस भाग में, ध्यान दीजिएगा, कोशिका के किस भाग में ग्लाइकोलिसिस की क्रिया होती है। देखिए ग्लाइकोलिसिस या ग्लाइको अपघटन कोशिकीय श्वसन की प्रथम अवस्था है जो कोशिका द्रव्य में होती है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कोशिका द्रव्य में जो है ग्लाइकोलिसिस की क्रिया होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है कि पत्तियों में उपस्थित उन छिद्रों के नाम लिखिए जिनके द्वारा श्वसन क्रिया में गैसों का आदान प्रदान होता है। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा रंध्र। ठीक है, ध्यान देंगे, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा रंध्र। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि ब्रायोफाइट में होते हैं, ब्रायोफाइट में होते हैं तो ये इसमें मॉस एवं लिवरवर्ट होते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, ब्रायोफाइट में होते हैं मॉस एवं लिवरवर्ट। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा कि नारियल के फल का प्रसार होता है।
तो फ्रेंड्स ये रेशायुक्त मीजोकॉर्प से, यहाँ ध्यान देंगे आप, मीजोकॉर्प याद रखेंगे, ठीक है, रेशायुक्त मीजोकॉर्प से। नारियल के फल का प्रसार जो होता है यह रेशायुक्त मीजोकॉर्प से होता है। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा कि द्विबीजपत्री तना में संवहनी बंडल होते हैं, तो इसमें होते हैं समपार्श्विक, ठीक है, याद रखेंगे समपार्श्विक होते हैं। अगला प्रश्न है question number nine. Question number nine है कि डिटर्जेंट के निर्माण में प्रयुक्त होने वाला एंजाइम इनमें से कौन सा है? तो यह एंजाइम जो है, यह एंजाइम है प्रोटीएज। कौन सा है? प्रोटीएज है, याद रखना आपको, डिटर्जेंट के निर्माण में यह एंजाइम प्रयुक्त होता है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है कि क्रॉसिंग ओवर में होता है, क्रॉसिंग ओवर में होता है, क्रॉसिंग ओवर में अनुवांशिक सामग्री का आदान प्रदान होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि प्रजातियों के विकास में प्राकृतिक चयन का सिद्धांत जो है किसने दिया था? तो यह सिद्धांत जो है यह चार्ल्स डार्विन ने दिया था। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। चार्ल्स डार्विन से संबंधित प्रश्न जो है बीपीएससी फ्रीक्वेंटली पूछता है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी बीमारी यौन संचारित नहीं है? यौन संचारित नहीं पूछा गया है, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हेपेटाइटिस। हेपेटाइटिस जो है फ्रेंड्स यह यौन संचारित रोग नहीं है, वायरस के कारण होता है, आपको याद रखना है, ठीक है। एच I V AIDS भी वायरस के कारण होता है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि अनुकूल परिस्थितियों में अमीबा जनन करता है, तो अमीबा में जो जनन होता है यह द्विखंडन के द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा, द्विखंडन के द्वारा। उसके बाद देखिए निम्न में से किस वर्ग के जंतुओं का प्रगुहा यानी कि सिलोम रक्त से भरा हुआ होता है? रक्त से भरा हुआ ऑर्थोप्रोडा, ऑर्थ्रोपोडा का होता है, ठीक है। अच्छा केकड़ा जो आता है ना, केकड़ा आप सुनेंगे ये ऑर्थोपोडा में आता है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मकड़ी आती है इसमें, ठीक है। चलिए उसके बाद चलिए पंद्रह नंबर है कि टेप वर्म के खंड कहलाते हैं। टेप वर्म के जो खंड है ये कहलाते हैं प्रोग्लोटिड, ठीक है, प्रोग्लोटिड कहलाते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कि टीनिया सोलियम को सामान्य रूप से कहते हैं। टीनिया सोलियम को पोर्क टेपवर्म, पोर्क टेपवर्म इसको कहते हैं, ठीक है, पोर्क टेपवर्म इसको कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि भोजन अधिग्रहण करने वाला अंग होता है। तो फ्रेंड्स ये अंग है कौन सा भोजन अभिग्रहण करने वाला अंग होता है? यह है स्यूडोपियम, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कीट सांस लेते हैं, तो कीट जो है यह सांस लेते हैं श्वास रंध्र के द्वारा, श्वास रंध्र के द्वारा, ध्यान रखना आपको। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न कर लेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि लाइसोसोम होते हैं, लाइसोसोम होते हैं तो राइट आंसर इसका हो जाएगा पाचन केंद्र। उसके बाद देखिए कि किस जीव में पौधे एवं जंतुओं के लक्षण पाए जाते हैं। किस जीव में पौधे एवं जंतुओं के लक्षण पाए जाते हैं? तो यह पाए जाते हैं युगलिना में, ठीक है, युगलिना में पाए जाते हैं। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि रबड़ को सल्फर के साथ गर्म करने को कहते हैं, तो इसको कहा जाता है वल्केनाइजेशन, वलनीकरण कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्न में से कौन सा रासायनिक रूप से सर्वाधिक सक्रिय है। इसमें से सर्वाधिक सक्रिय जो है यह फ्लोरीन है, ठीक है, कौन सा है? फ्लोरीन है या हाइलोजन है। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सारे हाइलोजन होते हैं। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमलगम किसकी मिश्र धातु है? अमलगम जो है यह मिश्र धातु किसकी है? तो यह मिश्र धातु है पारा की, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा, पारा मरकरी एच जी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि एल्केलॉयड होते हैं, तो ये फ्रेंड्स क्षार जो कि पानी में घुलनशील हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव नंबर है कि चूने का पानी क्लोरीन से क्रिया कर बनाता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, चूने का पानी क्लोरीन से क्रिया करके ब्लीचिंग पाउडर बनाता है, C A O C L C L, याद रखना है फॉर्मूला। चलिए उसके बाद देखिएगा कि मेंडलीफ के समय कुल ज्ञात तत्वों की संख्या कितनी थी? मेंडलीफ के समय टोटल तिरसठ ज्ञात तत्वों की संख्या थी। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न कि बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम जो है यह सोडियम बाइकार्बोनेट है। बेकिंग सोडा खाने वाला सोडा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न कि कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में परिवर्तित कर देता है? काफ़ी यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जाइमेज। कौन सा है? जाइमेज है यह। उसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी नाइन है कि गैल्वेनाइजेशन होता है। गैल्वेनाइजेशन तो देखिए लोहे पर जिंक का जो परत चढ़ाया जाता है उसी को गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। तो लोहे पर जस्ते का निक्षेप, ठीक है। गैस गुब्बारे में हाइड्रोजन की जगह हीलियम गैस इसलिए भरी जाती है क्योंकि वह क्योंकि वह ज्वलनशील नहीं होती है, ठीक है, ध्यान रखना आपको। उसके बाद देखिए दाब बढ़ाने से किसी पदार्थ का क्वथनांक क्या होता है? दाब जब बढ़ेगा तो क्वथनांक क्या होगा बताइए? तो बढ़ जाता है, ठीक है, दाब जब बढ़ेगा तो क्वथनांक भी बढ़ जाता है। खगोलीय दूरी मापने की इकाई इसमें से कौन सी है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष इसका राइट आंसर हो जाएगा लाइट ईयर। एक प्रकाश वर्ष में कितना मीटर होता है जरा आप कमेंट करके बताइए, ठीक है, आपने कई बार पढ़ा होगा, जरा आप कमेंट करके इसका आंसर बताइए। प्रकाश की गति न्यूनतम होगी जब वह गुजरेगा तब कांच में से, इसमें से राइट आंसर कांच में से हो जाएगा इनमें से, ठीक है। चलिए किसी ट्यूबलाइट में चोक लगाने का उद्देश्य होता है, तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उच्च वोल्टेज को प्रेरित करना, ठीक है। बरसात की बूंदों का गोल आकार होता है, तो यह गोल आकार होता है सतही तनाव के कारण, सरफेस टेंशन के कारण, ठीक है। अगर ध्वनि वायु से जल में प्रवेश करती है तब किसकी मात्रा में परिवर्तन नहीं होता है? तो परिवर्तन आवृत्ति में नहीं होता, बाकी वेग, तरंगदैर्ध्य, आयाम ये सभी बदल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि ऑप्टिकल फाइबर जो है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? प्रकाशीय तंतु जिसको हिंदी में कहा जाता है, तो यह प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। विभाजन की दीवारों में ध्वनि अवशोषित करने के लिए सर्वोत्तम पदार्थ कौन सा है इसमें से? तो यह आपका कांच की रुई हो जाएगा राइट आंसर इसका। उसके बाद देखिए घड़ी में क्वार्ट्ज क्रिस्टल का जो क्वार्ट्ज क्रिस्टल है इसका कार्य करना किस पर आधारित है? तो यह आधारित है पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ठीक है, पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव पर। चलिए उसके बाद देखिएगा कि पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह केवल परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। तो ये 40 क्वेश्चन जो थे केवल साइंस से पूछे गए थे, टोटल 150 क्वेश्चन में से, ठीक है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हम लोग इसमें केवल साइंस, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी इनको हम लोग कवर करने वाले। देखिए मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन को मैंने स्किप कर दिया है। जैसे मैंने आपको बताया था कि हम लोग science, history, polity, geography, current affairs इन सब के प्रश्नों को कवर करेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो आपको पता है कि चार वेद हैं, चारों का नाम भी यहाँ पर दिया गया है, और सबसे प्राचीनतम जो है ये आपका ऋग्वेद है, ठीक है। सबसे बाद का वेद कौन सा है इन चारों में से आप जरा कमेंट करके मुझे बताइए। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे अंत में कौन सी घटना हुई। थोड़ा सा मैं छोटा कर देता हूं ताकि आपको प्रश्न स्पष्ट दिखाई दे। अब देखिए सबसे अंत में अशोक और यहाँ चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य जो था ये मौर्य वंश का संस्थापक था, तो अब इसलिए ये सबसे पहले हो जाएगा। फिर मेगास्थनीज का आगमन, मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, ठीक है। फिर अशोक का राज्याभिषेक और फिर अशोक की कलिंग विजय। तो सबसे आखिरी में हो जाएगा अशोक की कलिंग विजय, सबसे अंत की घटना, ऑप्शन नंबर डी। महात्मा गांधी का जन्म वर्ष पूछा गया है, सिंपल सा क्वेश्चन है, 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को, option number B right answer हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल सा प्रश्न पूछा गया है, साइंस थोड़ा टफ था। देखिए महात्मा बुद्ध ने कहाँ पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था, यानी कि इनको मृत्यु कहाँ पर हुई थी ये पूछा गया है, तो ये आपका कुशीनगर में हो जाएगा, ठीक है, कुशीनगर राइट आंसर हो जाएगा। सारनाथ में पहला उपदेश दिया था, बोधगया में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, लुम्बिनी में जन्म हुआ था। चलिए उसके बाद देखिए सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने किया था?
तो ज्योतिबा फूले ने किया था। कब किया था? तो 1873 में, इसको भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा कि सबसे पहले कौन सी घटना हुई इसमें से? सबसे पहले की घटना आपसे पूछा गया है, तो सबसे पहले नादिर शाह का आक्रमण हुआ था, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि 1942 में जयप्रकाश नारायण को किस नगर में जेल में रखा गया था? तो इनको रखा गया था हजारीबाग में। राजेंद्र प्रसाद को जो है बांकीपुर जेल में रखा गया था, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद जी को। यहाँ पर देखिए मिलान करना है। आनंद भवन जो है ये कहाँ पर है, नीचे से आपको आंसर चुन करके बताना है, ठीक है। बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो Anand Bhavan Allahabad, Sabarmati Ashram Ahmedabad, gateway of India जो है यह मुंबई और जालियांवाला बाग अमृतसर। तो आप आसानी से इसको मिला लेंगे ना। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है, फिर से मिलान करना है। अलाई दरवाज़ा का निर्माण किसने करवाया था? बताइए। अलाई दरवाज़ा का निर्माण जो है यह किसने करवाया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। क्लियर। उसके बाद देखिए आगरे का किला का निर्माण किसने करवाया था? जो पहले आता है पहले आप वो मिलाएंगे। दिल्ली का लाल किला, दिल्ली का लाल किला शाहजहां, इतमादुद्दौला का मकबरा, नूरजहां, आगरे का किला अकबर। सिंपल सा है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तीन, फिर आपका चार, फिर आपका दो और फिर आपका एक। तीन चार दो एक, यानी कि देखिए किस ऑप्शन में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 109 का राइट आंसर इसका बी हो जाएगा, तीन चार दो एक, ठीक है। चलिए, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो ये पटना में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 111 देखिए, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में भारतीय भाषाओं की सूची सम्मिलित है? तो ये आठवीं अनुसूची में है, आपको भी पता है, ठीक है। टोटल बारह अनुसूचियां हैं, याद रखना आपको। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी सभापति कब चुना गया था? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा दिसंबर 1946 में, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा शिक्षा का अधिकार को एक मौलिक अधिकार के रूप में सम्मिलित किया गया? तो ये छियासीवां संविधान संशोधन है। उसके बाद देखिएगा कि इनमें से कौन भारत के उपराष्ट्रपति कभी नहीं रहे? तो इनमें से फखरुद्दीन अली अहमद कभी नहीं रहे, उपराष्ट्रपति पूछा गया है, ठीक है। स्वच्छ भारत अभियान किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो ये 2014 में हुआ था। उसके बाद देखिए पंचायती राज अपनाने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो ये राजस्थान था, राजस्थान के नागौर से स्टार्ट हुआ था। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे।
कि जुलाई 2021 में, अब देखिए ये करंट अफेयर से संबंधित प्रश्न है, भारत का संसदीय कार्य मंत्री पूछा गया है, तो अभी आप, अभी का आप लोग करंट अफेयर देख कर जाएंगे, ठीक है। चलिए ये जुलाई का करंट अफेयर है। चलिए उसके बाद देखिए कि भारत का महान्यायवादी किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? Attorney general of India R Venkataramani है अभी, याद रखना है, भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत यह पद धारण करते हैं। आर्टिकल 76 में है। वर्तमान समय में निम्न से कौन एक मौलिक अधिकार नहीं है? नहीं पूछा गया है, तो राइट आंसर संपत्ति का अधिकार हो जाएगा। मौलिक अधिकार संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से लेकर के 35 तक में है, याद रखना है। कौन सा नगर यमुना नदी के किनारे नहीं बसा हुआ है इसमें से? तो ये आपका अयोध्या हो जाएगा। अयोध्या सरवी, सरयू नदी के किनारे है। बाकी दिल्ली, आगरा, मथुरा ये यमुना के किनारे हैं। 2011 की जनगणना के आधार पर बिहार भारत का खाली स्थान दिया गया सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है। याद रखेंगे भारत अब दुनिया का एक नंबर जनसंख्या वाला देश बन गया, चीन को भी हमने पीछे छोड़ दिया है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा तीसरा। उसके बाद देखिए बिहार में कौन सा जलप्रपात नहीं है, इसमें से कौन सा जलप्रपात बिहार में नहीं है? तो राइट आंसर हुंडरू हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्न में से कौन सा बिहार की पश्चिमी सीमा पर स्थित है इसमें से, तो ये आपका पश्चिमी सीमा पर स्थित जो है यह पूछा गया है, तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए बिहार की कौन सी, बिहार में कौन सी नदी नहीं बहती है? तो यह नदी गोमती नदी है। क्षेत्रफल के अनुसार सबसे विशाल महाद्वीप कौन सा है? क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे विशाल महाद्वीप जो है ये एशिया हो जाएगा। उसके बाद देखिए बिहार का कौन सा, बिहार में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो बिहार में इनमें से जो है सभी के सभी खनिज क्वार्टजाइट, पैराइट, अभ्रक ये पाए जाते हैं। यमुना नदी का उद्गम किस राज्य में होता है? तो उत्तराखंड में होता है। पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल के दिन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जल दिवस, बिहार दिवस, बिहार का स्थापना दिवस जो है ये 22 मार्च के दिन मनाया जाता है, इसको भी आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए हीराकुंड बांध जो है यह महानदी पर है, आपको भी पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि एटीएम का पूर्ण रूप तो ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है, ठीक है, याद रखेंगे। उसके बाद देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसकी ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक है? निम्नलिखित में से आपको बताना है। तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कर्नाटक। उसके बाद देखिए नीति आयोग ने किस आयोग का स्थान लिया है? तो योजना आयोग का स्थान लिया है नीति आयोग ने। 1 जनवरी 2015 को इसका स्थापना हुई थी। उपाध्यक्ष अभी कौन है? सुमन बेरी हैं, ठीक है, याद रखना है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है?
राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। उसके बाद देखिए निम्न में से बिहार, बिहार में किसकी प्रचुर मात्रा उपज होती है? तो तंबाकू हो जाएगा इसमें से। मुजफ्फरपुर की लीची का ब्रांड नाम तो शाही लीची है, जीआई टैग भी इसको, जीआई टैग भी इसको दिया गया है। तेजपुर लीची है एक जो कि असम का है, इसको भी जीआई टैग दिया जा चुका है तेजपुर लीची को। चलिए उसके बाद देखिए मिलान करना है, यहाँ पर एक फसल है और अधिकतम उत्पादक राज्य है। तो यहाँ पर देखिए जूट का क्या हो जाएगा, पश्चिम बंगाल, ठीक है। चाय का असम, गन्ना का उत्तर प्रदेश, हालांकि अब महाराष्ट्र उत्पादन में आगे है, रबड़ का केरल, ठीक है, मिला लीजिएगा आप लोग। विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है, बताइए राइट आंसर इसका। तो ये मनाया जाता है पंद्रह मार्च को। भारत में सरकार का वित्तीय वर्ष चलता है, तो वित्तीय वर्ष चलता है एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक, ठीक है। एक अप्रैल से नया वित्तीय वर्ष फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है। सहकारिता मंत्री का दायित्व किसे सौंपा गया है? तो सहकारिता मंत्री अमित शाह। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत ने कितने पदक प्राप्त किए थे? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, सात मेडल हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए भारत में किस संगठन ने एडवांस्ड चौफ, यहाँ पर देखिए चैफ तकनीक विकसित की, ये करंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, ऑप्शन डी डीआरडीओ ने, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा कि भारत द्वारा ऑपरेशन देवी शक्ति किस देश में किया गया? तो यह अफगानिस्तान में। उसके बाद देखिए मॉरिशस की राजधानी कहाँ है? तो मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस है। जापान की मुद्रा क्या है? जापान की मुद्रा एन है, ठीक है। चलिए उसके बाद 146 नंबर क्वेश्चन है कि द नाइट वॉचमैन उपन्यास के लेखक कौन है? लुइस एल्ड्रिच हैं, ठीक है। पंजाबी भाषा की लिपि पूछा गया है तो ये गुरुमुखी लिपि हो जाएगा। अफगानिस्तान के राष्ट्रपति का नाम जो कि हाल ही में देश से भाग गए थे, ये उस समय का है जब अफगानिस्तान में तख्ता पलट हुआ था, ठीक है। तो उस समय कौन थे? उस समय अशरफ गनी थे, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए दिल्ली भाषा में वर्ष 2020 में साहित्य, साहित्य अकादमी पुरस्कार पूछा गया है। अभी आप लोग रिसेंटली वाला देख कर जाइएगा, करंट वाला। चलिए आखिरी क्वेश्चन है, एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक 2021 संबंधित है, तो ये आरक्षण से संबंधित है। इसी प्रकार से मैं आपको दो तीन दिन बचा हुआ एग्जाम में मैं कंटिन्यू वीडियो देते रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए।